नमस्का दोस्तों मेरा नाम रजित अगरवाल है दोस्तों यहाँ पर हम तीन टोपिक करने वाले हैं जो कि है एडिटिंग के अंदर जिसमें सिलेक्ट, रिपलेस और फाइंड हम तीन ओप्शन सीखने वाले हैं तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं बहुत ही हो गया है इसी तरीके से दूसरा उप्शन मिलता है सिलेक्ट अबजेक्ट अब देखिए आप अपने करसर को देखिए हमारा जो करसर है वो इस तरीके से है लेकिन अगर आप कोई अबजेक्ट को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उस पे आपको क्या करना है सिलेक्ट पे जाकर select object वाले option पे click करना है तो आई इस पे click करते हैं जैसे ही मैंने click किया आप देख पा रहे हैं हमारा जो cursor है वो select वाले option पे आ गया है देख सकते हैं आप पहले कौन सा cursor था दूसरा cursor था लेकिन अब ये selecting position में आ गया है इसी तरीके से हम जो main लिए document लिखते हैं उसमें आप different different तरह की formatting यूज़ करते हैं अब आप ये चाहते हैं कि कोई particular formatting के जितने भी words है या paragraph है उन सब को मैं select करना चाहता हूँ अलग से तो उसे आप कैसे करेंगे तो यहाँ पर देखिए मान लिज़े मैंने यहाँ पर कई सारे words है पैराग्राफ है मैं उन्हें particularly select करना चाहता हूँ तो मैंने इस पर click करा click करने के बाद select में जाऊंगा और मैं यहाँ पर input करूँगा select text with similar formatting तो आईए इस पर click करते हैं देखिए जैसे ही मैंने इस पर click किया जितने भी words हमारे bold थे वो सब हमारे select हो गए है लेकिन आपके मन में अभी एक doubt input हुआ होगा वो क्या है कि यहाँ पर select करने के बावजूद कई ऐसे words आपको देख पा रहे हो जो bold हैं लेकिन फिर भी select नहीं हुए वो क्यों नहीं हुए वो जानना भो जरूरी है तो यहाँ पर मैं इस लाइन पर klik करता हूं तो इस लाइन पर klik करने के बाद आपके यह जो लाइन है इस पे हमारा bold input हुआ हूआ हूए फॉर्मेटिंग थिक है तो इस पे klik करने के बाद आप यहाँ पर देखें font के अंदर तो यहाँ पर क्या show करता है कि इस word के अंदर bold तो input ही साथ में यहाँ पर italic भी use किया गया है यानि कि जो आपने हमने सबसे पहले word पर click किया था ignore उसमें सिरफ bold जो था format हुआ हुआ था इसलिए इसने सिरफ उन्ही words को select किया जिनमें bold था तो यहाँ पर यह जो line हमने input की थी इस line के अंदर bold के साथ italic भी था इसलिए इसने सिलेक्टर नहीं किया यानि कि जो भी word को आप select करेंगे जिस पर आप click करेंगे उस पर जो जो formatting होगी वो ही formatting आपको show होगी अब इस तरीके से आप इसमें मालेजे कोई इसका use कर सकते है मालेजे कोई secret message input करना जाते है वो भी आप कर सकते है आईए मैं आपको आपके लिए सभी के लिए एक secret message भी है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं click कर देता हूँ और इस पर मैं click करता हूँ देखे क्या message आया है happy new year guys तो यहाँ पर आपको नए साल की बहुत बहुत शुप कामना है यह थोड़ा fun के लिए मैंने input किया था ताकि नए साल की wish भी कर पाऊँ आपको तो आपका नए साल बहुत अच्छा जाए अगला जो हम topic करने वाले है वो है replace यह भी बहुत ही important topic है इस पे click करते हैं तो देखी replace का मतलब क्या है मान लिए आपने कोई document input किया और उस document के अंदर आपको कोई particular word को change करने है जादा तर क्या होता है नाम change करने पड़ते हैं आपको document input कर रहे होते हैं लेकिन उसमें कहाई जो gas है वो change हो गया या कुछ भी हो सकता है तो आपको कोई चीज को change करने किसी word को तो यहाँ पर आपको क्या करना है find word के अंदर लिखने है जिस चीज को आप replace करना चाता हूं तो यहाँ पर मैं replace करना चाता हूं trees को क्योंकि यह ऐससे trees का तो trees काफी जग़े लिखा हुआ है right और replace with अब replace किसे करना चाहते है मालीजे मैं यहाँ पर plants input करते है मतलब मैं trees की जग़े plants input करना चाहता हूँ plants input करने के बाद मैं यहाँ input करता हूँ replace all अगर एक ही जग़े पर input करना है तो replace input करेंगे लेकिन पूरे document में changes करना चाहते है तो replace all input करना है तो हम यहाँ पर replace all input करते है आईए इसे click करते है देखिए click करने के बाद यहाँ पर एक message आता है कि word has completed its search of the document and has made 11 replacement यानि कि 11 बार trees हमारा था उसे replace किया गया है तो हम यहाँ ok press करेंगे और यहाँ इसे close कर देंगे तो आप देख सकते हैं सबसे पहला word trees था यहाँ plant आ गया benefits of trees की जगे plants आ गया तो आप बिल्कुल आसानी से यहाँ पर कोई भी word को replace कर सकते हैं और आपका within a seconds आपका work हो जाएगा उसके बाद हमारा option आता है find का इस पे क्लिक करते हैं अब अगर आप कोई document के अंदर कोई word ढूनना चाते है particular और आपको मिल नहीं रहा या उसमें आप input करना चाते है या कोई secret आपने इसमें input किया हुआ है कोई message आपने input किया हुआ है तो आप उस word को ढूनना चाते है बहुत बड़े document में तो मैं लीजिये मैं यहाँ पर plants को ढूनना चाता हूँ तो मैंने plants input किया और यहाँ पर हमारे पास होता है reading highlight या highlight all यानि कि highlight all का मतलब यह highlight हो जाएगा automatically और यहाँ पर आपको इसे close करना है तो देखिए जितने भी plants input हैं वो सब highlights हो गए है और आपके सामने आ गए है